नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल Ab classes में आपका स्वागत है। आज का सब्जेक्ट है Automobile engineering, जिसके अंदर आज मैं समझाने वाला हूं air cooling system. Air cooling system का इंट्रोडक्शन, इसका diagram, component, working, advantage, disadvantage, इस सब कुछ आज मैं समझाने वाला हूं। आपको सिर्फ क्या करना है, वीडियो पूरा देखना है, जो भी मैं समझा रहा हूं उसको ध्यान से सुनना है और वीडियो लाइक करना है। अब चलते हैं आज के टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो इस टॉपिक जो यहाँ पर लिखा हुआ है air cooling system, इससे ही हम इसके इंट्रोडक्शन को समझने की कोशिश करते हैं। जो यहाँ पर लिखा cooling system, तो सबसे पहले हमें यह समझना जरूरी है कि cooling system क्या होता है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं इंटरनल कंबशन इंजन के cooling system की, जिसे हम शॉर्ट में ic engine बोलते हैं। तो जैसा इसका नाम है इंटरनल कंबशन इंजन, जिसका मतलब होता है जो हमारा फ्यूल है पेट्रोल और डीजल, वह इंजन के अंदर कंबशन होता है, मतलब जलता है। अब जब इंजन के अंदर फ्यूल जलता है तो उससे क्या होता है, इंजन का टेम्परेचर बढ़ता है। इंजन का टेम्परेचर बढ़ने से हमें यह नुकसान होने की संभावना होती है कि इंजन के पार्ट्स जल सकते हैं, इंजन जल सकता है और भी कुछ हानि हो सकती है। तो इसी हानि को बचाने के लिए, इंजन को नुकसान से बचाने के लिए हम इंजन के अंदर करते हैं cooling system का उपयोग, जिससे इंजन के टेम्परेचर को मेंटेन किया जा सके और इंजन को जितने टेम्परेचर की आवश्यकता है, जिस पर वो ऑपरेट होता है, उस टेम्परेचर को हम मेंटेन कर सकें। तो आपको इतना समझ में आ गया होगा कि cooling system का उपयोग इंजन के अंदर क्यों करते हैं। अब दो मीडियम से हम क्या करते हैं, कूल, कूल, कूल करते हैं इंजन को, या फिर इंजन के टेम्परेचर को मेंटेन करते हैं। एक तो होता है वाटर, एक होता है एयर। मतलब वाटर से भी हम इंजन के टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं और एयर से भी हम इंजन के टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं एयर की बात कर रहे हैं, किसकी कर रहे हैं, एयर की बात। तो जब हम इन, जो ic engine के अंदर जो cooling system उपयोग करते हैं, उसमें उस ic engine के टेम्परेचर को जब एयर से मेंटेन करते हैं, ये एयर या फिर एयर का उपयोग करके हम जो cooling system का जो उपयोग करते हैं उसमें एयर का उपयोग करते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, air cooling system. तो आपको समझ में आ गया होगा air cooling system क्या होता है। cooling system के अंदर जब हम एयर का उपयोग करते हैं इंजन के टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए, तो उस सिस्टम को हम क्या बोलते हैं, air cooling system. अब इसका उपयोग सबसे ज्यादा कहां पर किया जाता है, यह आप सभी लोग जानते होंगे। इसका उपयोग किया जाता है जो भी हम हमारी जो बाइक होती है, आप सभी लोग बाइक चलाते हैं, उस बाइक के अंदर उसके इंजन के टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए हम air cooling system का उपयोग करते हैं।
आप कभी भी गाड़ी की सर्विस करवाने गए होंगे तो इंजन खुलने के बाद वो वहाँ पर कार्बोरेटर वगैरह साफ करता, तो आपने इस तरह का इंजन देखा होगा जो यहाँ पर हम एरो चला रहे हैं, इस तरह का देखा होगा। इस तरह के इंजन में क्या होता है, ऊपर आपने इसकी हेड, जो हेड होता है ऊपर दिख रहा है यहाँ पर जहाँ मैं एरो चला रहा हूँ, इस तरह की कुछ पट्टी टाइप की लगी देखेंगे। इन जो पट्टी निकली हुई है, जो गैप है इनमें सब में, इनको बोलते हैं फिन्स। क्या बोलते हैं? फिन्स। तो इन फिन्स के माध्यम से क्या होता है, हम उसके इंजन को ठंडा करने में सक्सेसफुल होते हैं या कामयाब होते हैं। इनके बीच में गैप रखा जाता है, देख रहा है, इनके बीच में गैप रखा जाता है। इन गैप में क्या होता है, एयर डायरेक्ट इनके बीच में जाती है और हम क्या होती है, इंजन से कनेक्ट जो जो कांटेक्ट करती है और हीट क्या करती है उसकी एब्जॉर्ब करती है और उसको है एटमॉस्फेयर में चली जाती है। इस तरह क्या होती है, कंटिन्यू हमारे छोटे छोटे इंजन होते हैं जो कम से कम इतनी क्षमता के वाले, यहाँ थ्योरी में कुछ लिखा हुआ है आप पढ़ सकते हैं और कहाँ कहाँ पर भी इसका यूज किया जाता है वहाँ भी कर सकते हैं। पुराने स्कूटरों में क्या होता था, कई बार उसमें जो ब्लोअर भी यूज करते थे फैन से एयर को यहाँ पर फेंकने के लिए, जिससे और एयर से अच्छी ठंडा होती। लेकिन अब जो नई मोटरसाइकिलें आती है उसमें ऐसा कुछ नहीं होता, डायरेक्ट ऐसी फिन्स लगी जाती हैं, उसके थ्रू ही हमारे इंजन का टेम्परेचर मेंटेन होता है। अब ये फिन्स क्या होती हैं पूरी और कौन कौन से फैक्टर्स हैं जिसके ऊपर डिपेंड करती है इसकी cooling system, ये सब कुछ इस डायग्राम से समझेंगे और इसके जो भी पार्ट्स हैं उनका इंट्रोडक्शन समझेंगे। अब जो एक्चुअल डायग्राम होता है वो तो मैंने इंजन का यहाँ पर दिखा दिया, फिन्स कैसी दिखती कैसी लगी जाती है ये भी आप समझ गए होंगे और आप घर में भी जो भी इंजन है आप उसको देखकर भी समझ सकते हैं। लेकिन हमें थ्योरी एग्जाम के हिसाब से पढ़ना है। थ्योरी एग्जाम में कौन सा डायग्राम बनाएंगे, उसको कैसे एक्सप्लेन करेंगे, क्या क्या लिखना है, ये आगे समझ लेते हैं। तो यहाँ पर ये जो डायग्राम बना है इससे कोई मतलब नहीं। ये जो टू स्ट्रोक इंजन का या four stroke engine जो भी होते हैं, इनका यहाँ पर इस तरह का आपने डायग्राम बना देखा होगा कहीं पर, तो हमें इस इंजन से कोई मतलब नहीं, जो इंपॉर्टेंट पार्ट्स हैं उससे मतलब है, उन्हीं को एक्सप्लेन करना है। ये हमारा इंटरनल कंबशन इंजन का इंजन है, जिसके अंदर दिख रहा होगा ये सिलेंडर है, यहाँ पर दिख रहा है, ये हमारी पिस्टन है, कनेक्टिंग रॉड क्रैंकशाफ्ट है। ये इंजन पूरा वर्क करता है। और जो रेड रेड दिख रहा है यहाँ पर हमारा फ्यूल जलता है। इस एरिया में जब फ्यूल जलता है तो हीट जनरेट होती है, हीट जनरेट होती है तो ये आसपास की दीवारें या इंजन के जो भी पार्ट्स हैं वो भी गर्म होने की संभावना होती है। इनको कैसे ठंडा किया जाता है ये समझ लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर एक फिन्स लिखा है, इन फिन्स की विशेषता क्या है और ये कैसे ठंडा करती है, इन्हीं को मैं समझा रहा हूँ। फिन्स लिखा हुआ है, ये आपको डंडी टाइप की निकली दिख रही है, ये टू डी में कन्वर्ट किया गया, आखिर इस तरह की होती जो यहाँ पर लगी हुई। फिन्स के जो कौन कौन से फैक्टर होते हैं जिन पर कूलिंग डिपेंड करती है। पहला तो इसका मटेरियल होता है, जो फिन से बनी है ऊपर जो बनी, इसके मटेरियल पर बहुत कुछ डिपेंड करता है। अब इसमें हम मैक्सिमम जो मटेरियल यूज करते हैं वह कॉपर होता है या एल्युमिनियम एलॉय होता है। कॉपर ज़्यादा कूलिंग सिस्टम कूलिंग को मेंटेन करने में कामयाब रहता है किसकी तुलना में, एल्युमिनियम एलॉय की तुलना में, या कूलिंग ज़्यादा करता है कॉपर। ठीक है, तो मटेरियल की बात हो गई।
इसके अलावा क्या होता है, जब इसको बनाते हैं तो ये दिख रही यहाँ पर जो छोटी बनी फिर बड़ी, छोटी बड़ी छोटी बड़ी होती चलेगी, छोटी फिर बड़ी, मतलब कंटिन्यू। जहाँ पर ऐसा बोल सकते हैं, जहाँ पर क्या होता है कंबसन होता है, जहाँ पर हीट ज्यादा जनरेट होती है वहाँ पर इसको बड़ी बड़ी बनाई जाती है, लंबी लंबी बनाई जाती है। जो देखो यहाँ पर बहुत लंबी लंबी दिख रही है, ये देखो ये सब, इसकी तुलना में देखोगे तो लंबी का मतलब होता है यहाँ पर एयर का, एयर को ज्यादा से ज्यादा एरिया मिल जाता है कॉन्टेक्ट करने के लिए, जिससे उसको और अच्छे से यहाँ पर हीट जनरेट हो रही है उसको और अच्छे से मेंटेन कर सके। तो ये आपको समझ में आ गया होगा, जो सरफेस कॉन्टेक्ट है वह अधिक मिल जाता है जब इनको हम बड़ा बना, बना देते हैं। इनके बीच में इसलिए क्या रखा जाता है कि एयर इसमें थोड़ी देर रह, रह सके, ठीक है, रुक सके, ठीक है। और जो, जो भी कंडक्ट करती हैं, कौन सी हमारे जो कॉपर वगैरह या एल्यूमिनियम, वो अच्छा कंडक्ट करती हैं, ठीक है, डिसिपेट करती हैं, मतलब इसकी हीट को क्या करती हैं, बाहर फेंक देती हैं, ठीक है। तो इनका क्या होगा, दूसरा जो सरफेस का एरिया कॉन्टेक्ट है उसके ऊपर भी डिपेंड करती है cooling system. तीसरा क्या होता है, जब इंजन चलता है तो उसमें ऑयल वगैरह भी गिर जाता है, इनकी इनमें सफाई भी नहीं होती, तो सफाई पर भी डिपेंड करता है, क्योंकि अगर इनकी सफाई नहीं होगी, इसमें जो भी कचरा जम जाएगा तो क्या होगा, इसका हीट को क्या जो, जो हीट है बाहर नहीं निकाल पाएगी, तो उसके ऊपर भी डिपेंड करता है, ठीक है। ऐसे हमें मेन थोड़े थोड़े फैक्टर लिख ले, लिख देना और उनको एक्सप्लेन कर देना, ठीक है। यहाँ पर लिखा हुआ है लॉन्गर, थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन भी दिया है। अब होता क्या है, इंजन नॉर्मली आपने देखा होगा, ये दिख रहा है डायरेक्शन ऑफ एयर फ्लो दिख रही है। ऐसे क्या होता है, अब इसके डायरेक्शन में जो भी इंजन खुला रहता है हमारा, उसके डायरेक्शन में एयर ऐसी आएगी। अब एयर का फ्लो होगा तो इनके बीच में क्या होगी, एयर भरेगी। जब इनके बीच में एयर भरती है तो क्या होता है, इंजन की जो इंजन गर्म होता है उससे कॉन्टेक्ट करती है, ठीक है, इंजन से कॉन्टेक्ट करेगी। अब इंजन गर्म है, एयर हमारा का नॉर्मल टेम्परेचर है, तो जिससे जिस भी डिवाइस की क्या होती है हीट टेम्परेचर अधिक होता है, वाई अधिक टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की ओर हीट ट्रांसफर होने लगती है। अब एयर का टेम्परेचर कम है तो एयर क्या, एयर क्या गर्म होने लगेगी, गर्म होके क्या यहीं से क्या होती है एटमॉस्फेयर में चली जाती है। इस तरह कंटिन्यू फ्रेश एयर आती रहती है, उससे इंजन से टकराती है और बाहर एटमॉस्फेयर में ही चली जाती है, एटमॉस्फेयर से ही आती है, और क्या करती है इस तरह इंजन का टेम्परेचर क्या होता है मेंटेन रहता है और हमारी गाड़ी चलती रहती है। तो मेन क्या देखा यहाँ पर हमारा फिन्स का, जो फिन्स लगी हुए हैं उन्हीं का काम है, उन्हीं के फैक्टर्स हैं, वह कैसे इंजन को ठंडा करते हैं। तो मैंने कुछ समझाने की कोशिश की, आपको उम्मीद है समझ में आया होगा, ठीक है। तो हमें फिन्स के बारे में लिखना है, फिन्स कैसे ठंडा करती हैं, कौन से मटेरियल की बनी जाती हैं और कैसे काम करती हैं, ठीक है। जैसे मैंने बताया कि ये सरफेस एरिया कॉन्टेक्ट जो भी दो तीन चार पॉइंट बताया वही आपको लिख देना है, अपनी भाषा में एक्सप्लेन कर देना है, ठीक है। इंजन के पार्ट से इनको ज्यादा कुछ एक्सप्लेन नहीं करना है, ये तो सिर्फ दिखाने के लिए होता है कि इंजन को कैसे ठंडा किया जाता है, ठीक है। अब इसके कुछ एडवांटेज हैं और डिसएडवांटेज हैं, उनसे और भी आपको थोड़ा सा अच्छी समझ में आ जाएगा।
अब ये एडवांटेज से आप थोड़ा और इसको अच्छे से समझ पाएंगे। जैसा पहले में लिखा है कि इसके अंदर जो रेडिएटर और पंप का यूज नहीं किया था। रेडियर पंप, रेडिएटर और पंप का यूज क्यों किया जाता था वाटर कूलिंग सिस्टम में? क्योंकि वाटर को फ्लो कराना है, ठीक है, और वाटर को स्टोर करना है। लेकिन एयर में ऐसा स्टोर करने का कोई सिस्टम नहीं होता, क्योंकि डायरेक्ट एयर कॉन्टेक्ट में आती है। इसलिए इसमें एक एडवांटेज है कि हमारा रेडिएटर और पंप यूज नहीं होता, तो हमारा इंजन थोड़ा सा लाइट हो जाता है, हल्का हो जाता है, ठीक है, और हमारी कॉस्ट भी कम हो जाती है, क्योंकि इन दोनों डिवाइसों में जो कॉस्ट आएगी वह भी बच जाती है। नेक्स्ट क्या है, in case of water cooling system leakage. अब क्या होता है, जो वाटर है उसमें हमारा जो भी पाइप वगैरह लगे रहते हैं, रेडिएटर लगे रहता है, पंप है, इसमें लीकेज की क्या प्रॉब्लम हो जाती है। लेकिन air cooling system में डिवाइस ही यूज नहीं किए जाते हैं, डायरेक्ट एयर का कॉन्टेक्ट होता है, स्टोर करने का कोई सिस्टम नहीं है, तो लीकेज की भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है, ठीक है। अब क्या होता है, जो लिखा coolant and anti freezing solution are not required. अब यहाँ पर जो एयर है उसको ठंडा वंडा कुछ नहीं करना पड़ता है, तो इसमें भी जो भी हमारा कूलेंट सिस्टम है उसका भी उपयोग नहीं करते। This system can be use in cold climate where water is use in freeze, ठीक है। अब कोल्ड क्लाइमेट हो या फिर हॉट क्लाइमेट हो, यहाँ पर कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। हॉट में थोड़ा सा ऐसा रहता है कि जो हमारा अधिक टेम्परेचर बढ़ जाता है गर्मियों में, उससे हमारा इंजन भी थोड़ा गर्म होने लगता है। उसका रीजन यही है कि इंजन जो हमारी एयर है उसका टेम्परेचर इतना अधिक ऑलरेडी रहता है कि इंजन के टेम्परेचर से जितनी हीट उसको एब्जॉर्ब करना चाहिए, जितनी हीट ट्रांसफर होनी चाहिए, उतनी नहीं हो पाती है, क्योंकि एयर का टेम्परेचर ऑलरेडी ज़्यादा होता है, ठीक है। अब ये यही कह रहा है, लेकिन वाटर की तुलना में फिर भी ऐसा बोला बोला जा सकता है कि ठीक है, क्योंकि वाटर ठंडियों में जम जाता है, लेकिन एयर में ऐसा कुछ नहीं होता है। लिखा डिसएडवांटेज, डिसएडवांटेज देखा जाए तो यह है कि यार लाइट इंजन, जो हमारे छोटे छोटे इंजन है, जैसे मैंने ऊपर एग्जांपल बताया मोटरसाइकिल वगैरह, स्कूटर वगैरह, उनमें यूज किया जाता है, इसका बड़ी बड़ी गाड़ियों में यूज नहीं कर सकते हैं। तो पहला डिसएडवांटेज यही है। इसके अलावा नॉर्मल जैसे एग्जाम्पल ही दिया, मोटरसाइकिल वगैरह है, इंजन है और जो भी हमारे एरोप्लेन है, इन सब में यूज किया जाता है जो जहां पर डायरेक्ट एयर का कॉन्टेक्ट हो सकता है। जहां पर डायरेक्ट एयर का कॉन्टेक्ट नहीं हो सकता वहां पर इस तरह की कूलिंग सिस्टम का उपयोग नहीं किया जा सकता। तो ये मैंने बताने की कोशिश की, जिस तरह का भी आज टॉपिक था। उम्मीद है यदि एग्जाम में आज आता है तो आप उसको एक्सप्लेन कर पाएंगे। एक्सप्लेन करने का और पेज भरने का तरीका मैंने बता दिया कि आपको अच्छे से डायग्राम बनाना है, ऊपर जो डेफिनेशन लिख दी मैंने आपको वो लिखना है, ठीक है। डायग्राम को फिन्स वगैरह के जो फैक्टर्स हैं उसको एक्सप्लेन कर देना है जैसे मैंने बताया, ठीक है। थोड़ा सा एयर वगैरह का दिखा देना कि इस तरह एयर टकराती है, फिर हीट को एब्जॉर्ब करती है और हीट फिर जाके एटमॉस्फेयर में चली जाती है, अपना टेम्परेचर बढ़ जाता है उस एयर का। इस तरह थोड़ा सी वर्किंग समझा देना और ये एडवांटेज डिसएडवांटेज लिखोगे तो और अच्छे से एक्सप्लेन हो जाएगा। उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो पसंद आया तो लाइक भी कर दें। Thank you friends.